तो वाइस राउंट रवेड हो सकते हैं इंडिया के अगले हेड कोच यूँकि उन्होंने इस पोजिशन के निये अप्लाई कर दिया है हेड कोच की पोजिशन के नहीं अपलाई कर दिया है क्योंकि इंडिया को टी टॉंटी वर्टव के बाद एक नया हेड कोच मिलने वाला है और क्योंकि हेड कोच पहले प्रविशास्ते थे उन्होंने इस पद को छोड़ दिया है तो अब राउल ट्रविट जहें वो इस पोजिशन को हासिल कर सकते हैं तो अचीवमेंट के बारे में बता दूब राउल ट्रविट की ऐसे कोच की बारे में 2012 में उन्होंने रिटाइमेंट ले लिया दे इंटिनेशन क्रिकेट से और 2016 से लेके 2019 तक वो हेड कोच थे इंडिया एकी अंडर 19 टीम के और उसके बाद 2016 में बो इंडिया नटो अंडर 19 टीम जो है वो रणर अप रही थी हो तो कुछ बड़े खिलाडी जो है वो अभी भड़ते सितारों को वो जानते हैं कि कौन अच्छा सूपरस्टार बन सकता है आने वाले टाइम में और इसी वज़े से वो बहुत ज़्यादा पसंद किये जाते हैं कोई बहुत सारे क्रिकेटर्स दौरा और बहुत सारे इंडियन अपकमिंग सूपरस्टार्स के दौरा तो इसी वज़े से साथ जादा लोग यही चाते हैं कि वो भारत के कोच बने और रवी शास्तिर को रिप्लेस करें तो अब हमें ऐसा लगता है कि हमें कुछ नया कोच मिलने वाला है टी टॉन्टी वर्लेकप के बाद और व और राहू ट्रावीट ही होंगे तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत पूलना क्योंकि मैं ऐसी वीडियो न्यूज और अप्डेट्स आपके लाता रहता हूं मेलते हैं यह वीडियो में जब हो जाद आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगी